हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल SANDAR MATH पर। आज के इस वीडियो में हम लोग गुणा करना सीखेंगे, यानी कि multiply करना सीखेंगे। पहले एक अंक के साथ गुणा करना सीखेंगे, उसके बाद दो अंकों का गुणा करना सीखेंगे और उसके बाद तीन अंकों का गुणा करना सीखेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए कि हम लोग को जब गुणा दिया हो तो किस तरीके से करना है। ये देखिए, आपका पहला वाला संख्या है 143, यानी कि 143, उसको multiply करना है 2 से। तो कैसे करेंगे? तो सबसे पहले ये देखिए, नीचे क्या है आपका, कौन सा संख्या है, नीचे 2 है, यानी कि आपको 2 का पहाड़ा पढ़ना है। 2 का पहाड़ा कितना बार पढ़ना है? सबसे पहले 3 बार पढ़ना है, उसके बाद 4 बार, उसके बाद 1 बार। तो चलिए पढ़ते हैं। अगर हम लोग 2 का पहाड़ा 3 बार पढ़ेंगे तो कितना होगा, 2 तिया छः, तो उसको उसके नीचे लिखेंगे, ये हो गया 6। अब 2 का पहाड़ा पढ़ेंगे 4 बार, तो 2 चौके 8, इसको यहाँ लिखेंगे। उसके बाद 2 का पहाड़ा पढ़ेंगे 1 बार, तो 2 एक कम 2, तो इसको लिखेंगे यहाँ पे। तो ये हो गया हम लोग का गुना, एक अंक का गुना इस तरीके से करते हैं। अगर नंबर इधर और रहता तो हम लोग और गुना करते हैं। ठीक है, क्लियर है। चलिए इसमें देख लेते हैं, ये बिना हासिल वाला था और हासिल वाला कैसे होता है ये भी देख लीजिए। 5 का हम लोग को पहाड़ा पढ़ना है 3 बार, तो 5 का पहाड़ा 3 बार पढ़ेंगे तो कितना होगा, 5 तिया 15। तो देखिए 15 इस तरह का होता है, इसमें 2 अंक आ रहा है, तो हम लोग क्या करेंगे, दायां वाला अंक को लिखते हैं यहाँ पे, 15 का 5 लिखेंगे और ये जो 1 है ये चला जाएगा हासिल में, इस तरीके से। अब क्या करेंगे हम लोग, 5 का पहाड़ा पढ़ेंगे 8 बार, तो 5 अट्टे चालीस, चालीस में इस एक को जोड़ेंगे तो 40 और 1 41, तो 41 का क्या करेंगे हम लोग, 1 को लिखेंगे और 4 चला जाएगा हासिल। ठीक है, अब देखिए 5 का पहाड़ा पढ़ेंगे 5 बार, तो पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चीस में 4 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 29, तो यहाँ लिखेंगे 29। तो इस तरीके से हम लोग बिना हासिल वाला करते हैं और इस तरीके से हम लोग हासिल वाला करते हैं। चलिए, अगर आपको दोनों समझ में आ गया हो, मतलब ये बेसिक है गुणा करने का चीज़, तो इसका आप मुझे आंसर कमेंट करके बताइएगा और ये आप बीच में वीडियो को रोक के आंसर कीजिएगा। चलिए अब हम लोग सीखते हैं 2 अंक का गुना किस तरीके से करेंगे। जिस तरीके से हम लोग एक अंक का गुना करते हैं उस तरीके से पहले इसका करेंगे, उसके बाद इसका करेंगे। तो कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले 2 का पहाड़ा पढ़ेंगे 0 बार, तो हम लोग पता है 2 का पहाड़ा 0 बार पढ़ेंगे यानी कि पढ़ना ही नहीं है, तो कितना आएगा, 0 आएगा, तो यहाँ लिखेंगे 0। अब 2 का पहाड़ा पढ़ना है 8 बार, तो 2 अट्टे सोलह, सोलह का क्या करेंगे, 6 को लिखेंगे और 1 आ जाएगा हासिल। ठीक है, चलिए 2 का पहाड़ा पढ़ेंगे 4 बार, 2 चौके आठ, 8 में 1 को जोड़ेंगे तो हो जाएगा 9। ये हम लोग 2 के साथ गुना कर लिए। अब देखिए 3 भी है, तो हम लोग क्या करेंगे, एक अंक के नीचे क्रॉस लगा देंगे, या आप 0 भी यहाँ पे लिख सकते हैं।
तीन का पढ़ा जीरो पढ़ेंगे तो कितना आएगा, जीरो आएगा, ठीक है। अब तीन का पढ़ा पढ़ना है आठ बार, तो तीन अट्टे चौबीस, ठीक है, चौबीस का लिखेंगे चार, दो आ जाएगा हासिल। तीन का पढ़ा पढ़ना है चार बार, तो तीन चौके बारह, बारह और हासिल का दो, तो कितना हो जाएगा चौदह, तो यहाँ लिखेंगे चौदह। चलिए ये हो गया। अब हम लोग क्या करते हैं, इन दोनों को जोड़ देते हैं। तो कैसे, देखिए जीरो का जीरो, छः जीरो जीरो, नौ और चार, कितना हो जाएगा तेरह, तेरह का लिखेंगे तीन और हासिल का एक, चार और एक पाँच और एक, तो ये हो गया हम लोग का आंसर। इस तरीके से दो अंक का गुना करते हैं। I hope आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अब हम लोग सीखते हैं तीन अंकों का गुना किस तरीके से करते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, पाँच का गुना करेंगे, यानी कि पाँच का पहाड़ा पढ़ेंगे दो बार, तो पाँच दूनी दस, तो यहाँ पे जीरो लिखेंगे, एक आ जाएगा हासिल। अब पाँच का पहाड़ा जीरो बार तो कितना हो जाएगा जीरो, और जीरो में एक जोड़ेंगे तो एक हो जाएगा। क्लियर है। चलिए सात पच्चे पैंतीस, पैंतीस का लिखेंगे पाँच, हासिल आ जाएगा तीन, पाँच पच्चे पच्चीस, पच्चीस में तीन जोड़ेंगे तो अट्ठाईस, तो ये आ गया हम लोग का पहला वाला। चलिए तो क्या कहते हैं हम लोग, एक क्रॉस लगाते हैं। उसके बाद देखिए छः का पढ़ना पढ़ना है, उसके बाद देखिए छः का पहाड़ा पढ़ना है दो बार, तो छः दूनी बारह, बारह का लिखेंगे दो, एक आ जाएगा हासिल। छः का पहाड़ा जीरो तो जीरो हो जाएगा और एक का एक, ठीक है। अब छः का पहाड़ा पढ़ना है सात बार, तो छः सत्ते बयालीस, बयालीस का लिखेंगे दो, चार आ जाएगा हासिल। अब छः का पहाड़ा तीस बार, छः का पहाड़ा पाँच बार, तो छः पच्चे तीस, तीस और चार चौंतीस, तो यहाँ लिखेंगे चौंतीस। अब देखिए हम लोग का दो के साथ हो गया, तो यहाँ पे दो क्रॉस लगा देंगे। अब तीन के साथ करना है, तो तीन दूनी छः, तीन का पहाड़ा जीरो बार तो जीरो, तीन सत्ते इक्कीस हासिल दो, तीन पच्चे पंद्रह, पंद्रह और दो सत्रह। इस तरीके से हम लोग गुणा कर लिए। अब क्या करना है लास्ट हम लोग को इनको जोड़ लेना है, तो अभी हम लोग जोड़ करेंगे इसको। तो देखिए जीरो का जीरो, दो और एक तीन, छः एक सात, सात पाँच बारह, बारह का लिखेंगे दो, हासिल आ जाएगा एक, आठ और दो दस और हासिल का एक हो जाएगा ग्यारह, चार एक पाँच और दो सात और हासिल का एक तो हो जाएगा आठ, ठीक है। अब सात और तीन दस, दस का लिखेंगे जीरो, हासिल का एक, एक और हासिल का एक तो हो जाएगा दो। तो इस तरीके से हम लोग तीन अंकों का गुना करते हैं, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको इस छोटे से वीडियो से गुना करना क्लियर हो गया होगा। आप एक अंक का गुना, दो अंक का गुना, तीन अंक का गुना कम से कम कर सकते हैं, ठीक है।